Hello friends, welcome to my YouTube channel ICT Academy. आज इस वीडियो में बात करेंगे PFMS payment रिलेटेड। बहुत सारा ऐसा कैंडिडेट के साथ ऐसा हुआ जिनका भी PFMS की तरफ से मतलब DBT Payment रिसीव होता, चाहे National Scholarship का हो या फिर कोई अदर DBT Payment. तो बहुत सारा ऐसा कैंडिडेट के साथ ऐसा हो रहा, payment not initiate for the beneficiary लिख रहा। जब भी वो ट्रैक करे कहीं से तो आपका स्टेटस शो हो रहा payment not initiate for the beneficiary, या फिर कभी शो हो रहा no record found. तो किसके साथ ऐसा हो रहा मैं आप लोग को एग्जांपल देके बताऊंगा। एक स्टूडेंट के साथ, मेरे ही स्टूडेंट के साथ इस तरह हो रहा, payment not initiate for the beneficiary बता रहा। तो क्यों बता रहा पूरा डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा आप लोग के लिए इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर न्यू अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसी तरह का वीडियो हमेशा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का रिलेटेड वीडियो हमेशा आप लोग को मिलता रहेगा। अब वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा तो अभी लाइक कर दीजिए, क्योंकि लास्ट में वीडियो देखने के बाद लास्ट में आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं, तो अभी एक बार लाइक कर दीजिए, फिर आप वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम लोग PFMS का मेन वेबसाइट को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है, एक ट्रैक NSP Payment जो National Scholarship अप्लाई करते हैं उन लोग के लिए, एक नो ईयर पेमेंट्स में जो भी अदर DBT Payments आता है उसके लिए यहाँ पर ट्रैक करते हैं। तो चलिए मैं आप लोग को National Scholarship Payment में ट्रैक करके बता रहा हूँ स्टूडेंट के लिए। तो हम एक स्टूडेंट का डाटा को यहाँ पर कॉपी कर लिए, आप देख सकते हैं पेस्ट किए, तो इसका अभी बताएगा payment not initiate for the beneficiary. ठीक है, तो क्यों बता रहा हूँ वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप देख सकते हैं इसका सर्च किए, payment not initiate for the beneficiary. ठीक है, अब इसका अकाउंट नंबर को लेते हैं। आप देख सकते हैं इसी स्टूडेंट का है। ठीक है, इसी स्टूडेंट का कॉपी किए, यहाँ पर ट्रैक किए, तो payment not initiate for the beneficiary बता रहा। आप लोग को फिर से हम चेक करके यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। उसके बाद एग्जाम्पल देके बताऊंगा कि क्यों और कैसे बता रहा। आप लोग नीचे देख सकते हैं no record found. ठीक है, अब इस स्टूडेंट का हम अकाउंट नंबर से ट्रैक करते हैं। इसका प्रिंट वाला में गए, इधर से हम इसका अकाउंट नंबर को ले लिए। अब अकाउंट नंबर लेने के बाद हम लोग को यहाँ पर आप कहीं से भी ट्रैक कर सकते हैं। चलिए NSP Payment में हम इसका अकाउंट नंबर का ट्रैक करते हैं। यूको बैंक का है, पूरा डिटेल में आप लोग समझ लीजिए मैं क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, तब नहीं तो आप लोगों को कुछ भी कंफ्यूजन होगा फिर समझ में नहीं आएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कैप्चा को डाल दिए। आप यहाँ पर अकाउंट नंबर डायरेक्ट कॉपी कर लिए, पेस्ट किए, अब यहाँ पर सर्च कर रहे हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसका account number no record found बता रहा है। ठीक है, अब हम इधर फिर से मेन पेज में आ जाते हैं। यहाँ पर नो योर पेमेंट्स में चेक करते हैं। एक बार ट्रैक NSP Payment में चेक किए, अब नो योर पेमेंट्स में जाते हैं। मेरा कॉपी किया हुआ, हम इधर उधर और कॉपी नहीं किए, कॉपी किया हुआ, यहाँ यूको बैंक लिए, फिर यहाँ पर पेस्ट किए, यहाँ पर पेस्ट किए। अब यहाँ पर जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसको लिखेंगे। ठीक है, E nine three eight nine seven. ठीक है, इसको लिख के सर्च किए। सर्च करने के बाद आप लोग देख सकते हो वहाँ पर बताया no record found, लेकिन यहाँ पर जब ट्रैक किए तो यहाँ पर डाटा फाउंड हो गया। फिर मैं आप लोग को अभी क्लियर कर देता हूँ कि जब NSP Payments में payment not initiate for the beneficiary क्यों बता रहा, आप लोग को मैं बता दूं, जैसे ट्रैक NSP Payment में ट्रैक कर रहे थे उसका एप्लीकेशन मतलब NSP वाला एप्लीकेशन से तो payment not initiate for the beneficiary बता रहा था, लेकिन अभी यहाँ पर फाउंड हो गया। तो मैं आप लोग को क्लियर कर देता हूँ कि इस स्टूडेंट का आप मैंने बहुत सारा वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग आर नाइन्टी एट या फिर आर इलेवन प्रॉब्लम में देखिएगा, इसी स्टूडेंट का एग्जांपल दिए हैं कि आर नाइन्टी एट हुआ था फिर दोबारा पेमेंट रिसीव हुआ। वीडियो नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, देख लीजिए। यही स्टूडेंट है पूजा कुमारी, इसका पेमेंट इस बार वाला नहीं शो कर रहा। इस बार जो 21 मार्च 2020 को रिसीव हुआ बारह हज़ार रुपया N M M S scholarship scheme का, उसका यहाँ पर शो नहीं हो रहा। अभी दो दिन पहले शो कर रहा था लेकिन अभी नहीं शो कर रहा। और इसका जब हम NSP का NSP का डिटेल्स है, इसका जब हम यहाँ से इसका जब हम इसका आईडी से NSP वाला आईडी से यहाँ से ट्रैक कर रहे हैं, फिर से रिफ्रेश करते पेज को, यहाँ पर ट्रैक NSP Payment में यहाँ पर जब हम इसको ट्रैक कर रहे हैं ई डबल वन डी, आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रैक कर रहे हैं तो बता रहा payment not initiate for the beneficiary. ठीक है, इस तरह क्यों बता रहा हमको समझ में नहीं आ रहा। सर्वर का इशू लग सकता है क्योंकि दो दिन बाद, दो दिन पहले जब हम ट्रैक कर रहे हैं तो इसका सारा डिटेल्स आ जा रहा, बारह हज़ार रुपया जो शो हुआ है इक्कीस मार्च को आया। आप पिछला वीडियो जाकर देख सकते हैं, यही स्टूडेंट के एग्जाम्पल देकर आप लोग को बता रहे थे, तो उसका बारह हज़ार रुपया रिसीव हो चुका है इक्कीस मार्च दो हज़ार बीस को, अभी लेकिन इसका शो नहीं कर रहा। तो मेरा बोलने का यही उद्देश्य है कि payment not initiate for the beneficiary अगर शो कर रहा है, डाटा नॉट रिकॉर्ड फाउंड भी बता रहा, तो हो सकता है सर्वर का भी इशू हो सकता है। और payment not initiate for the beneficiary उसका दिखाता है जिसका PFMS के तरफ से इस बार इस ईयर में पेमेंट रिसीव हुआ ही नहीं है, लेकिन इस स्टूडेंट के साथ ऐसा हो रहा, इसको पेमेंट रिसीव हुआ इक्कीस मार्च दो हज़ार बीस को, आप लोग देख सकते हैं। या फिर वीडियो पूरा क्लियर आप लोग दूसरा वीडियो में जाकर देख सकते हैं, इसी स्टूडेंट का पेमेंट रिसीव हुआ, ठीक है, लेकिन अभी बता रहा। अब यहाँ पर मिला लीजिएगा दूसरा वीडियो में, देखिएगा यहाँ दो सौ रिसीव हुआ, फिर चार सौ फेल्ड हुआ, फिर यहाँ पर चार सौ रिसीव हुआ, ये सब आईडी भी मिला लीजिएगा, ठीक है। उसका पेमेंट पहले रिसीव हुआ था, इस बार यहाँ पर शो नहीं कर रहा। तो मेरा बोलने का यही मतलब है payment not initiate for the beneficiary बता रहा, तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा, कुछ दिन बाद, थोड़ा दिन बाद ट्राई कीजिएगा तो आपका शो होने लगेगा, ऐसा कुछ ज़्यादा इशू नहीं है, ठीक है।